आप ये सोचिए, कोई जूता मारने की धमकी देता है, कोई बीच सड़क पे खड़ा होकर बोल देता है कि जान से मार देंगे, कोई राहुल गांधी जी को पप्पू कह देता है, कोई मंदिर मस्जिद मंगलसूत्र से जोड़ देता है, जुड़कर चलेंगे। और अगर कोई नहीं जुड़ना चाहता तो उसका भी कोई स्वागत नहीं है। तो अगर हरियाणा के अंदर केजरीवाल की जो सरकार है उसने गठबंधन, आम आदमी पार्टी ने गठबंधन स्वीकार नहीं किया तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर मुद्दा बता बचा नहीं। तो BJP वालों ने दलितों को अपने साथ जोड़ने के लिए आरक्षण का मुद्दा उठा लिया और इसको हवा बना दी। अब आप ये सोचिए, आरक्षण के मुद्दे को लेकर आप जूता मारेंगे राहुल गांधी जी को, नीति को अपना रहे हैं, तो वो अब जो मुसलमानों के बाद अगला टारगेट भारतीय जनता पार्टी का हो सकता है, वो सिख कम्युनिटी का हो सकता है। और मैं आपको बता देती हूँ कि राहुल गांधी जी को इसका आभास पहले से, और राहुल गांधी जी एक पढ़े लिखे नेता हैं और घूम घूम कर इस तरीके के बयान देते हैं कि राहुल गांधी जी को भी मार दिया जाएगा। धमकी किसको दे रहे हैं? दलितों, पिछड़ों, मजलूमों की आवाज़ उठाते रहेंगे, संविधान को मानते रहेंगे। और जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के नेता सड़कों पर बोल देते हैं और कोई कार्रवाई नहीं होती, तो आप सोचिए न्यायपालिका किस ओर जा रहा है। आजकल तो जो न्यायपालिका के सबसे बड़े सीजेआई चंद्रचूड़ जी हैं, उनके घर पर भी आज।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Forum4, मैं हूं प्रभात। और इस वक्त जिस तरीके से राहुल गांधी के बयानों ने विवाद खड़ा कर दिया है और लगातार राहुल गांधी को धमकियां मिल रही हैं जान से मारने की, कभी जूते मारने की, और ये खुलेआम BJP के नेता और BJP के मंत्री ऐसे कर रहे हैं। तो इस मुद्दे पर हम जानते हैं, अ, हमारे साथ हैं Congress की प्रवक्ता तनु। अ, कैसे देखती हैं इस मैटर को, जिस तरीके से राहुल गांधी ने बयान दिया सिखों को लेकर के और इसको लेकर के सिख संगठन प्रदर्शन कर रहे हैं या फिर विरोध जता रहे हैं?
देखिए, राहुल गांधी जी संविधान को मानने वाले नेता हैं और संविधान से ऊपर वो कोई बात नहीं करेंगे, संविधान से अलग वो कोई बात नहीं करेंगे। सिर्फ आज देश में एक वही नेता है जो संविधान के अकॉर्डिंग बात करते हैं। तो राहुल गांधी जी तो ये कहना चाहते हैं, जिन जिस पार्टी के राज में जो है आरक्षण आया, वो उसको आरक्षण खत्म करने की बात नहीं कर रहे। राहुल गांधी जी क्या बोल रहे हैं, ये समझने में मिस्टेक हो गई है। राहुल गांधी जी ये कहना चाह रहे हैं कि जो दलित हैं, जो पिछड़े हैं, उन पर क्या भारतीय जनता पार्टी ने अत्याचार किए हैं, उन अत्याचारों को खत्म कर कर Congress पार्टी की जब सरकार सत्ता में बनेगी तो वो कोशिश करेंगे कि एक ही प्लेटफॉर्म पे सब आ सकें, अमीर गरीब सब एक ही प्लेटफॉर्म पर आ सके, दलित और जात पात ना हो। जब ये हो जाएगा तब आरक्षण खत्म करेंगे, क्योंकि मुझे ये लगता है कि जब सब एक ही प्लेटफॉर्म पे आ जाएंगे तो आरक्षण की देश में जरूरत नहीं पड़ेगी। राहुल गांधी जी तो उन दलितों के लिए लड़ रहे हैं जिनको आज आरक्षण मिल रहा है, वो सिर्फ राहुल गांधी जी के परिवार की वजह से मिल रहा है। और मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि जो आरक्षण खत्म करने की बात राहुल गांधी जी ने की है, मुझे ये लगता है कि आरक्षण अगर खत्म हो जाएगा तो ये खुश होना चाहिए दलितों पिछड़ों को, क्योंकि उनको बिल्कुल बराबरी का दर्जा मिलेगा, जो कि आज भी बेशक देश इतना आगे बढ़ चुका है, आज़ादी के इतने साल बीत चुके हैं, लेकिन बावजूद इसके आज दलितों पिछड़ों को अलग नज़रों से फिर भी देखा जाता है। आप देखिए, BJP के नेता पेशाब कर देते हैं, उनको घरों से बाहर बिठाया जाता है, कूड़े कचरे वालों को आज भी लोग गंदी नज़र से देखते हैं। तो जब सब एक प्लेटफॉर्म पे आ जाएंगे तो इस देश में आरक्षण की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन जब तक इसमें काफ़ी समय है, और मैं तो कहती हूँ राहुल गांधी जी के कई पीढ़ियाँ लगेंगी, लेकिन Congress पार्टी इसके लिए काम करेगी, क्योंकि हमारा जो मकसद है वो देश में सबको एक समान तरीके से देखने का है, समान प्लेटफॉर्म पर लाने का है। तो उसके बाद आरक्षण इतना ज़रूरी नहीं है।
लो, लोगों को ये सोचने की ज़रूरत है, दलितों पिछड़ों को ये सोचने की ज़रूरत है कि जब वो समान अधिकार सबको मिल जाएंगे तो सब सक्षम होंगे अपने हर काम करने के लिए, तो कोई दुख तकलीफ नहीं होगी, तो आरक्षण की इतनी ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो अभी आरक्षण हम खत्म करने की बात नहीं करें, फ्यूचर की बात करें। और BJP के नेताओं की जहां तक बात है, वो वैसे भी राहुल गांधी जी के बयानों को तोड़ मरोड़ कर पेश करते रहे हैं और करते रहेंगे, क्योंकि उनकी आदत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi खुद राहुल गांधी जी पर हमला बोलते हैं, उनके बयानों को उल्टे सीधे तरीके से पेश करते हैं, उनकी सदस्यता रद्द करने की साजिश करते हैं। तो आप सोचिए, इनके नेता अगर सड़क पर खड़े होकर धमकी भी दे देते हैं कि जो इंदिरा गांधी जी के साथ हुआ वो राहुल गांधी जी के साथ होगा, तो क्या लगता है भारतीय जनता पार्टी को कि राहुल गांधी जी डरेंगे? ये वो परिवार है जो देश पर न्यौछावर हो गया, तो अगर राहुल गांधी जी की जान भी चली जाएगी ना, तब भी राहुल गांधी जी इस देश के लिए लड़ते रहेंगे, दलितों पिछड़ों मजलूमों की आवाज़ उठाते रहेंगे, संविधान को मानते रहेंगे। और जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के नेता सड़कों पर बोल देते हैं और कोई कार्रवाई नहीं होती, तो आप सोचिए न्यायपालिका किस ओर जा रहा है। आजकल तो जो न्यायपालिका के सबसे बड़े सीजेआई चंद्रचूड़ जी हैं, उनके घर पर भी आजकल नेता बैठने लगे हैं। तो देश किस ओर जा रहा है, न्यायपालिका पर क्या भारतीय जनता पार्टी कब्जा करना चाह रही है? ये अपने आप में एक सबसे बड़ा सवाल है और इस सवाल का जवाब प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi से लेना चाहिए, सीजेआई चंद्रचूड़ जी से लेना चाहिए कि आज तक देश की जनता को भरोसा था कि अगर देश में कुछ भी गलत होता है तो सीजेआई चंद्रचूड़ जी उस पर कार्रवाई करेंगे, लेकिन आज क्या हो रहा है, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi सीजेआई चंद्रचूड़ जी के घर चले जाते हैं पूजा अर्चना में। देखिए, पूजा अर्चना में जाना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन सीजेआई चंद्रचूड़ जी जो कि Modi जी के खिलाफ हमेशा बयान देते भी रहे हैं और उन्होंने उनकी नीतियों का भी जो गलत है उसका विरोध किया है, तो आज अब ये सोचिए, अब आगे से क्या सीजेआई चंद्रचूड़ नरेंद्र Modi के बयानों का विरोध नहीं करेंगे, उनकी नीतियों के खिलाफ नहीं बोलेंगे? तो क्या Modi जी एक बड़ी साजिश कर रहे हैं कि प्यार से ही सही लेकिन सीजेआई चंद्रचूड़ को भी मिला लिया जाए ताकि जो न्यायपालिका है उस पर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi का कब्जा हो जाए, क्योंकि सीबीआई ईडी कैसे काम करे ये भी आपको पता है। तो पूरे देश को चारों तरफ से घेर कर सारे सिस्टम को फेल कर कर प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi कुर्सी पर कार्यरत रहना चाहते हैं और इनके नेता सड़कों पर घूम घूम कर इस तरीके के बयान देते हैं कि राहुल गांधी जी को भी मार दिया जाएगा। धमकी किसको दे रहे हैं? उस बेटे को दे रहे हैं जिसका पूरा परिवार देश पर निछावर हो गया, या उस बेटे को दे रहे हैं जो आपके लिए खड़ा रहता है, किसानों के लिए खड़ा रहता है? तो BJP के नेता नंबर बढ़ाने के लिए इस तरीके के बयान दे देते हैं, लेकिन Modi जी इस पर कुछ नहीं बोलते या पलरा नहीं झाड़ते कि राहुल गांधी जी को धमकी कैसे मिल सकती है। तो एक नेता विपक्ष को, प्रतिपक्ष को इस तरीके के जब धमकी मिलती है देश में, तो एक आम आदमी कितना सुरक्षित है ये आप देख सकते हैं। बम धमाके देश के अंदर ग्रेनेड फट रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को समझ में नहीं आ रही, गुड़गांव के घरों में इस तरीके की चीजें हो रही हैं। तो Modi जी, ये जो सुरक्षा की बात आपने की थी, होम मिनिस्टर ने जो सुरक्षा की बात की थी, वो सुरक्षा कहाँ है देश में? सबसे बड़ा सवाल देश के अंदर ये है। जी
लेकिन राहुल गांधी जी ऐसे बयान देते क्यों हैं कि बयान पर विवाद होने लग जाता है? जैसे कि सिखों पर उन्होंने कहा कि सिख भाई की पगड़ी है और ये जो सिख धर्म है इसको, इसकी लड़ाई है हमारी, तो इस तरीके के बयान मतलब सिख संगठनों को कहीं ना कहीं वो देखते हैं कि राष्ट्र विरोधी बयान है कि सिख सिख यहाँ पर सुरक्षित नहीं है, ऐसा राहुल गांधी कहना चाह रहे हैं।
देखिए, मैं तो कह रही हूँ सिख क्या इस देश में हिंदू भी सुरक्षित नहीं है, इस देश में मुसलमान भी सुरक्षित नहीं है, सिख भी सुरक्षित नहीं है, कोई सुरक्षित नहीं है।
हम्म।
राहुल गांधी जी ने सिख को शब्द को बेशक मेंशन किया, लेकिन राहुल गांधी जी का कहने का मतलब ये था कि इस देश में कोई भी धर्म सुरक्षित नहीं है। क्यों सुरक्षित नहीं है? क्योंकि सत्ता की कुर्सी पर बैठने वाला धर्म के नाम पर देश की जनता को लड़ाना चाहता है।
हम्म।
राहुल गांधी जी कह रहे थे कि पग और जो कड़ा है या जो भी निशानी है सिख धर्म की, उसको बचाने की लड़ाई है। इसलिए बचाने की लड़ाई है क्योंकि जैसे जैसे मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है, कल को नरेंद्र Modi ब्राह्मणों को अपने साथ मिलाकर कहीं ऐसा ना हो कि सिख धर्म को भी टारगेट करें। लेकिन इस देश के जो ब्राह्मण है उन्होंने राम मंदिर वाली जगह से इनको हराकर ये तो साबित कर दिया कि जनता बेवकूफ़ नहीं बनने वाली। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कुछ ऐसे समर्थक हैं जो देश में फूट डालो और राज करो वाली नीति को अपना रहे हैं। तो वो अब जो मुसलमानों के बाद अगला टारगेट भारतीय जनता पार्टी का हो सकता है, वो सिख कम्युनिटी का हो सकता है। और मैं आपको बता देती हूँ कि राहुल गांधी जी को इसका आभास पहले से और राहुल गांधी जी एक पढ़े लिखे नेता हैं, तो सिख कम्युनिटी को राहुल गांधी जी आगाह कर रहे हैं कि अब अगला नंबर आपका है, क्योंकि हिंदू मुसलमान की राजनीति देश की जनता को पता लग गई, लेकिन अगला टारगेट कौन होगा? सिख कम्युनिटी होगी और ये भारतीय जनता पार्टी की तरफ से होगी। तो राहुल गांधी जी ये कहना चाह रहे थे कि आज ये कायम है क्योंकि हम साथ खड़े हुए हैं। आप ये सोचिए, अगर देश में विपक्ष ना होता तो Modi जी तानाशाह हो चुके होते, अपनी मर्जी चला रहे होते, क्योंकि विपक्ष जिंदा है इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi भी आज जो अंकुश लगाए बैठे हुए हैं, दो बैसाखियों पर चल रहे हैं। क्यों? क्योंकि विपक्ष जिंदा है। तो इसलिए राहुल गांधी जी कहते हैं कि विपक्ष की वजह से जो है पगड़ी और वो जिंदा है। राहुल गांधी जी का कोई अपमान करने का मतलब नहीं था, लेकिन फिर भी हम हाथ जोड़कर कहते हैं अगर किसी को बुरा लगा हो तो माफी चाहती है Congress पार्टी, लेकिन राहुल गांधी जी का बयान का ये मतलब था जिसे BJP ने तोड़ मरोड़ का पेश किया और जनता में फूट डालने की कोशिश की।
लेकिन इसके अंदर कई सारे सिख संगठन भी आ रहे हैं, ऐसा विरोध प्रदर्शन जता रहे हैं, कह रहे हैं राष्ट्र विरोधी बयान देते हैं राहुल गांधी, अक्सर जाकर के दूसरे देशों में ऐसी बयानबाजियां करते हैं।
देखिए, Modi जी के खिलाफ बयान देना या देश के सच को बताना राष्ट्र विरोधी बयान नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म।
अगर आप विदेश में इंटरव्यू देने जाते हैं और आपसे कोई अगर पूछता है कि आपके देश में रोजगार है तो आप झूठ थोड़ी बोल कर आएंगे, क्योंकि अखबार टीवी चैनल्स तो झूठ नहीं बोलते कुछ।
हम्म।
तो देश के हालात विदेशों में पता है कि क्या है और Modi जी के राज में कैसे हैं ये पता है। राहुल गांधी जी वो सच जाकर बताते हैं, फिर BJP वालों का ड्रामा स्टार्ट हो जाता है, हाई वोल्टेज ड्रामा, कि नरेंद्र Modi जी तो जाते थे देशों में हाथ पैर जोड़ के आते हैं, लेकिन राहुल गांधी जी जाते हैं तो जब इंटरव्यू होता है तो बातचीत करके आते हैं।
हम्म।
देखिए, नरेंद्र Modi इंटरव्यू देने लायक है नहीं, क्योंकि टेलीप्रॉम्प्टर वो इस्तेमाल करते हैं, विदेशों में इंग्लिश तो वो बोल नहीं पाएंगे।
हम्म।
जब राहुल गांधी जी देश के हालातों के बारे में डिस्कशन करते हैं, सच बोलते हैं, राहुल गांधी जी का एक ही फॉर्मूला है, सच बोलना, सच के साथ खड़े रहना और सच की लड़ाई लड़ना।
हम्म।
तो वो सच बोलते हैं जब तो तकलीफ हो जाती है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को, तो वो एक ड्रामा शुरू कर देते हैं पूरे देश में कि Modi जी के खिलाफ ना बोलकर वो भारत के खिलाफ है।
हम्म।
भारत के खिलाफ कुछ नहीं है, जो भी है वो Modi जी के खिलाफ है, करंट सत्ता के खिलाफ है और जो भी देश में गलत काम हो रहे हैं उसके खिलाफ है। कभी आपने देखा राहुल गांधी जी ने पुरानी चीजों को लेकर के बात की हो? राहुल गांधी जी हमेशा ये कहते हैं कि इस देश में संविधान चलता है और उस संविधान को आज खत्म करने की साजिश है, तो वो मुद्दों पर बात करते हैं। लेकिन Modi जी किस पर बात करते हैं? Modi जी Modi जी की एक्टिंग से आपने देखी जब वो कैमरे के सामने होते हैं तो कुछ अलग ही बिहेव करते हैं, छोटे बच्चे से मिलते हैं, उसके साथ खेलने लगते हैं, राहुल गांधी जी उससे बात करते हैं, उसकी एजुकेशन पूछते हैं, तो एक डिफरेंस है कि एक पढ़ा लिखा नेता कैसा होगा और एक अनपढ़ नेता कैसा होगा, वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है उन दोनों का। तो मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि जैसे BJP वाले में अनपढ़ नेता है उनकी वैसी सोच है। तो मैं ये कहती हूँ कि अनपढ़ बेशक आप हो, कोई दिक्कत नहीं अगर आप नहीं पढ़ पाए तो कम से कम दिमाग तो लगाइए कि करंट सिचुएशन को लेके वो क्या बोलते हैं। अब आपसे कोई पूछे, राहुल गांधी जी से कोई पूछे आपका प्रधानमंत्री कौन है देश में, तो आप Modi जी की जगह किसी और का नाम तो लेंगे नहीं। तो ऐसे ही सच बोलना होता है, वो सच राहुल गांधी जी विदेशों में बोलते हैं।
लेकिन राहुल गांधी जो हैं वो जिस जब इस तरीके से बयान देते हैं तो जिस तरीके से प्रतिक्रिया आ रही है, चाहे आरक्षण के बयान पे हो, चाहे धर्म के, जाति के, इस तरीके से जो बयान आते हैं, तो उस पर जैसे रामदास अठावले हैं केंद्रीय मंत्री, वो कह रहे हैं जूता मारो आंदोलन दलित समुदाय चलाएगा, तो इस तरीके का असर कितना डालेगा? क्या अभी ऐसे मुद्दे क्यों सामने आ रहे हैं राहुल गांधी को सीधे सीधे टारगेट?
देखिए, नेता विपक्ष कितना मजबूत है ये सदन में भी पता चल गया और ये ज़मीन पर भी पता चल गया प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को।
हम्म।
अब कोई मुद्दा बता बचा नहीं, तो BJP वालों ने दलितों को अपने साथ जोड़ने के लिए आरक्षण का मुद्दा उठा लिया और इसको हवा बना दी।
हम्म।
अब आप ये सोचिए, आरक्षण के मुद्दे को लेकर आप जूता मारेंगे राहुल गांधी जी को या उनके खिलाफ जाएंगे, आपको दिख रहा है कितने प्रतिशत दलित सड़कों पर है आज की डेट में? नहीं है। इसलिए नहीं है क्योंकि BJP वाले, जो BJP के कुछ समर्थक है, सिर्फ वो सड़कों पर हैं और वो जिस तरीके से लोगों को बरगलाने का काम कर रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि एक बड़े आंदोलन में या राहुल गांधी जी के खिलाफ कुछ कर पाएंगे, क्योंकि ऐसा कुछ है नहीं। जो समझदार लोग हैं वो समझ रहे हैं इस बात को कि BJP अब कार्ड्स खेलना शुरू कर चुकी है। जैसे महिलाओं के नाम पे कार्ड खेलती थी, स्मृति ईरानी को खड़ा कर दिया था, वैसे अब वो दलितों के नाम पर कार्ड खेल रही है और एक मुद्दा बनाने की कोशिश कर रही है। तो बिल्कुल ही फेल मुद्दा है, कुछ नहीं है, सिर्फ इनके मंत्री बयान दे सकते हैं इस तरीके के और भारतीय जनता पार्टी के नेता ही कर सकते हैं इस तरीके के काम।
हम्म। इस तरीके के बयान, जूते मारना और कंगना रनौत के सीधे राहुल गांधी पर सीधे बयान, नफरती बयान, इस तरीके से, तो इसका मतलब पब्लिक में क्या मैसेज जाता है?
देखिए, जब सत्ता में बैठे नेता और उनके कैबिनेट के जो मंत्री हैं वो इस तरीके के बयान देते हैं तो आप सोचिए शर्मसार है, क्योंकि जनता ने जिसको चुनकर बिठाया है अगर वो ही इस तरीके के बयान देगा तो देश में क्या अमन चैन कायम होगा।
हम्म।
अब ये सोचिए, कोई जूता मारने की धमकी देता है, कोई बीच सड़क पर खड़ा होकर बोल देता है कि जान से मार देंगे, कोई राहुल गांधी जी को पप्पू कह देता है, कोई मंदिर मस्जिद मंगलसूत्र से जोड़ देता है, कोई मंगलसूत्र छीन लेगा कह देता है। शर्म आनी चाहिए इस देश के तमाम नेताओं को जो मणिपुर की बेटियों पर नहीं बोलते, जो विनेश फोगाट पर नहीं बोलते, जो इस देश की किसी भी महिला पर बयान नहीं देते, वो आकर राहुल गांधी जी को टारगेट करने के लिए गंदे तरीके के शब्दों का प्रयोग करते हैं। देखिए, सबसे मजबूत नेता इस वक्त देश में कौन है? राहुल गांधी जी। सबसे इजी टारगेट इसलिए राहुल गांधी जी को बनाया जाता है। हर नेता जिसको पब्लिसिटी चाहिए वो राहुल गांधी जी के बयानों को या तो तोड़ मरोड़ का पेश कर देता है या फिर राहुल गांधी जी के खिलाफ कुछ ऐसा बोल देता है कि पूरे देश में वो नेगेटिव ट्रेंड करने लगे। अब नेगेटिव पब्लिसिटी उनको चाहिए होती है। अब BJP के नेताओं को पब्लिसिटी के अलावा कुछ रह तो गया नहीं, काम इनसे होते नहीं, तो ये राहुल गांधी जी का नाम इस्तेमाल कर कर ही बड़े बनना चाहते हो तो बनिए अगर आप बन सकते हैं तो। राहुल गांधी जी ने तो ना जूता मारने का जवाब दिया था, ना जान से मारने का जवाब दिया था, ना वो इस तरीके के फालतू शब्दों का जवाब देंगे। उनका जवाबदेही अगर कुछ होगी तो वो देश की जनता किससे किए वादों की होगी, जिसे हम पूरा करेंगे अगर हमारी सत्ता में सरकार आती है।
लेकिन ऐसे ही वादे किए थे, खटाखट वाले बयान को लेकर के भी विवाद हो गया कि खटाखट राहुल गांधी ने कहा था पैसे आएंगे महिलाओं के खाते में और वो महिलाओं को धोखा दे दिया उन्होंने।
देखिए, सरकार बनती है तब तो पैसे आते हैं, अब सरकार बनी नहीं तो नहीं आए पैसे।
हम्म।
अगर सरकार बनती है और तब पैसे नहीं आते तो सवाल जायज था।
हम्म।
अब Modi जी समझ नहीं पाए खटाखट का मतलब। राहुल गांधी जी ने कहा खटाखट खटाखट, तो खटाखट खटाखट सरकार को दरकिनार करना था और फटाफट फटाफट Congress को लाना था। तो काफ़ी इफेक्ट देखने को मिला है कि इस बार चुनावों में काफ़ी आगे Congress पार्टी नजर आई है और मुझे लगता है कि बदलाव में थोड़ा समय लगता है, वो समय की पहली दूसरी सीढ़ी हम पार कर चुके हैं, अब सीधा छलांग लगेगी और अगले चुनावों में Congress की सरकार सत्ता में होगी, हरियाणा चुनाव भी हम लोग जीत रहे हैं।
अंतिम सवाल है तन्नू कि जिस तरीके से अभी हरियाणा चुनाव है, हरियाणा चुनाव के पहले Arvind Kejriwal को जमानत मिल जाती है, इसको इस रूप में देखा जा रहा है कि Arvind Kejriwal के पार्टी आम आदमी पार्टी के साथ Congress का गठबंधन नहीं हो पाया, तो Congress को अब नुकसान होने जा रहा है Arvind Kejriwal की जमानत के बाद।
देखिए, Congress को कोई नुकसान नहीं हो रहा, Congress की सरकार तो बन रही है।
हम्म।
हमने राहुल गांधी जी ने वादा किया था कि हम गठबंधन को साथ लेकर चलेंगे किसी भी स्टेट में, तो राहुल गांधी जी ने तो अपना वादा पूरा किया, सीट ऑफर्स की, लेकिन नहीं उनमें बन पाई आपस में, तो ठीक है अलग-अलग चुनाव लड़ेंगे, लेकिन हम केंद्र में साथ हैं और साथ ही रहेंगे।
हम्म।
अगर केंद्र में भी नहीं बनेगी तो अलग-अलग चुनाव लड़ेंगे।
हम्म।
देखिए, राजनीति में क्या होता है ना, अगर आप तानाशाह के खिलाफ एक साथ आना चाहें तो आप आ सकते हैं, जुड़कर चलने से अगर देश की समस्या ठीक हो सकती है तो हम जुड़कर चलेंगे, और अगर कोई नहीं जुड़ना चाहता तो उसका भी कोई स्वागत नहीं है। तो अगर हरियाणा के अंदर केजरीवाल की जो सरकार है उसने गठबंधन, आम आदमी पार्टी ने गठबंधन स्वीकार नहीं किया तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी Congress की सरकार बनेगी। आप देखिए, मुख्य विपक्षी पार्टी तो Congress ही है, आप हमारे साथ आएंगे तो आप ही का फायदा, अगर आप नहीं आएंगे तो फिर इसमें हम क्या ही कर सकते हैं।
क्या इससे Congress को नुकसान होगा अगर वहां पे आम आदमी पार्टी?
Congress को कोई नुकसान नहीं होने वाला, क्योंकि इस बार आप कहेंगे कि हिंदू वोट तो Modi जी की तरफ जा रहे हैं, अब दलित वोट कट जाएंगे, मुस्लिम वोट, ऐसा कुछ नहीं होने वाला।
हम्म। हम्म। हम्म।
सारे वोट राहुल गांधी जी की तरफ आ रहे हैं, हुड्डा जी सीएम बनने जा रहे हैं या शैलजा जी बनेंगी तो आला कमान तय कर लेगा। लेकिन ये है कि हरियाणा में इस बार मुद्दों पर चुनाव होने वाला है, रोजगार पर, सड़कों पर, गड्ढे नालों पर, जो मेन मुद्दा है उस पर चुनाव होने वाला। और नायब सिंह सैनी जी तो वैसे भी चार पाँच महीने के सीएम बने हुए थे, सीएम पद से भी हट जाएंगे अब, और खट्टर जी का तो कोई अस्तित्व नहीं है।
Arvind Kejriwal के भी तो मुद्दे होते हैं आम आदमी से जुड़े हुए, तो वो असर नहीं डालेंगे?
देखिए, नहीं, मुझे नहीं लगता, क्योंकि दिल्ली तो उनका गढ़ था, लोकसभा में भी आपने देखा किस तरीके की परफॉर्मेंस रही, तो मुझे ऐसा लगता है कि हरियाणा में भी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं हो पाएगी, क्योंकि हरियाणा तो Congress का गढ़ रहा है हमेशा से। हुड्डा जी की गाँव में इतनी अच्छी पकड़ रही है, शहरों में इतनी अच्छी पकड़ रही है, तो मुझे लगता है BJP को जो मौका सर वहाँ की जनता ने दिया था हरियाणा की, वो इस बार दरकिनार कर कर उनको Congress को मौका दे रही है, तो आम आदमी पार्टी का या किसी और पार्टी का सवाल ही नहीं उठता है।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए।
खबरों में बने रहने के लिए Forum4 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।